लोकसभा चुनाव के अंतिम चरण की बोटिंग के लिए एक जून को इंडिया गटबंदन के शीर्ष निताओ के बैठक बुलाई गई है इस बैठक में चुनाव नतीजे के साथ आगे की रणनिती को लेकर मन्थन किया जाना है लोकसभा चुनाव के नतीजे 4 जून को आएंगे ऐसे में नतीजे से पहले ही इंडिया गटबंदन की बैठक काफी एहम मानी जा रही है चुनाव के बाद की परिशितियों के मद्दे नजर होनी वाली बैठक में आपस में एक जुटता बनाई रखने की कोशिश और आगे की तयारी की रणनिती को लेकर है दिल्ली में एक जुन को इंडिया गटबंदन की होने वाली बैठक में सभी सहय युग्यों को बैठक में भाग लेने की नियामंत्रिज किया गया है माना जा रहा है कि ये बैठक चुनावों की समीक्षा करने और नतीजे के बाद की परिशितियों को लेकर हो रही है इसके लावा इंडिया गटबंदन के भविश्य के कदमों पर चर्चा करने के लिए बुलाई गई है इंडिया गटबंदन की बैठक ऐसे समय पर हो रही है जब लोगसभा चुनाव की अंतीम चरण की बोटिंग हो रही होगी इतना ही नहीं तमाम सियासी पंडित भी मान रहे हैं कि बीजयोपी पिछले चुनाव से कम सीट जीत पा रही है हाला कि बीजयोपी ने 400 पार का नारा दिया है और दावा किया जा रहा है कि एंडिया गटबंदन तीसरी बार सरकार बनाएगा वहीं कॉंग्रस और इंडिया गटबंदन के नेता दावा कर रहे हैं कि एंडिये बहुमत हासल नहीं कर पाएगा और कॉंग्रस के अध्यक्ष मलेक अर्जुन खरगे से लेकर राहूल गांधी आमादमी पार्थी के प्रामुक और विद्केश जिवाल सपा प्रामुक अकलेश यादव और आर्जीटी नेता ते जुस्वी यादव सहिद बिपक्षी नेता इंडिया गटबंदन की सरकार बनाने की बात कर रहे हैं इंडिया गटबंदन की बैठक को लेकर सभी के मन में सवाल है कि चुनाब नतिज्य से पहले बेपक्षी नेताव की बैठक क्यों हो रही है इसे लेकर इस पश्ट तोर पर अभी कुछ भी नहीं कहा गया लेकिन ये बैठक उस दिन रखी गई है ज अला कि सीम केश्डुवाल ने पने जमानेत की अवधी को एक सब तहा और आगे बढ़ाने के लिए कोट से गोहार लगाई है अर्विन केश्डुवाल की पार्टी इंडिया गटबंदन की प्रम्भु घटक दल में से एक है गेश्डुवाल की आमादमी पार्टी ने दिल् का चुनाव के बाद काफी एहम होने वाली है इसलिए उनके जेल जाने से पहले उनकी महजूदगी में इंडिया गटबंदन के श्री शुनेता बाठक कर भविश्य के रणनेती पर मंथन कर लेना चाहते हैं 2024 के लोकसफ़ चुनाव में किसी भी दल के पक्ष में कोई लेहर नहीं देखी जा रही है राजनेती विश्लेशक भी मान रहे है कि अलग-अलग राज्ये में अलग तरहां के राजनेती लेहर देखने को भी रही है 2014-2019 की तरहां बीजेपी के पक्ष में जबार लह नहीं है ऐसे में बीजेपी के लिए अपने पुराने नतीजों को दोहराना आसाल नहीं है एंडिये गठवंदन अगर बहुमत से दूर रहता है तो फिर इंडिया गठवंदन में शामिल दलो की भूमिका एहम हो जाएगी ऐसे में इंडिया गठवंदन नतीजे के बाद की स्तिती को लेकर विचार, विमर्ष और भविशे की रणनेती पर अभी से ही मन्थन करने में जुट गया है